हेलो दोस्तों, आज हम submersible pump starter बनाना सिखाएंगे आपको कि कैसे वायरिंग उसको करते हैं और उसके कंट्रोल पैनल से हम कैसे उसको कनेक्ट करते हैं। तो इससे पहले आपको बता दूं कि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कीजिए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और हम ऐसे ही आपको लेटेस्ट वीडियो और टेक्नोलॉजी पे वीडियो लाते रहेंगे Railway से रिलेटेड।
रिलेटेड किसी भी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए Railway Life channel को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल बटन को पुश करना नहीं भूलिए।
तो सबसे पहले देखते हैं कि आपका इसका video में दो पार्ट है। पहला पार्ट आपका है कंट्रोल डायग्राम के लिए हम बेसिक समझाएंगे कि कैसे इसको डिजाइन करते हैं पैनल को कनेक्शन के लिए, और दूसरी में आपको प्रैक्टिकल ले चल के आपको उसको दिखाएंगे कि कैसे ये कनेक्ट होता है। तो चलिए पहले पार्ट को मैं शुरू कर रहा हूँ। पहले पार्ट में आपका है इसका बेसिक बेसिक हमें क्या रिक्वायरमेंट चाहिए। एक हमें कनेक्टर चाहिए जिसमें दो पिन इनपुट के लिए और तीन पुट आउटपुट के लिए चाहिए। यहाँ आप देख सकते हैं 230 वोल्ट इनपुट के लिए हमने यहाँ पे स्लब बना रखा है, फेज और न्यूट्रल, यहाँ से इनपुट आएगा हमारा। और ये तीन पिन हमारे submersible pump के लिए जो जाएगा मोटर के लिए, उसके लिए तीन पेट हम तीन पिन हमने छोड़ रखा है। तो तीन पिन की अभी हम बात नहीं करेंगे, इसमें कनेक्शन की बात कर रहे हैं फिलहाल, उसके बाद लास्ट पार्ट में हम बात करेंगे उसे। तो चलिए इस तीनों पिन में हमें क्या चाहिए, एक एमसीबी और प्लस इंडिकेटर। एमसीबी में हमें इंडिकेटर लैम्प भी चाहिए जिससे हम उसको दिखा सके कि पावर ऑन है। उसके बाद हमें एक चाहिए आपका एक contactor. Contactor में आप एक थोड़ा एडजस्ट कर लो इसकी व्यू। Contactor में आप देख सकते हैं contactor हमें सिंगल फेज के लिए चाहिए जिसमें दो इनपुट होगा, दो इनपुट पिन होगा और उसके दो आउटपुट पिन होंगे, ठीक है। उसके बाद अगला हमें जो चाहिए आपका एम्पियर मीटर, इस पे हम शो करें कि कितना करंट मीटर अभी ले रहा है, ठीक है। देख सकते हैं आगे हमें इसके बाद हमें वोल्ट मीटर चाहिए, तो वोल्ट मीटर हमने यहाँ एक लगा दिया है, लेकिन इसको हम कनेक्शन अभी नहीं किए हैं। उसके बाद हमें चाहिए एक 50 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर जिसका आउटपुट को हम आउटपुट पिन से जोड़ेंगे। उसके बाद हमें एक चाहिए दो, एक एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट। एनओ कॉन्टैक्ट को हम स्टार्ट बटन के लिए यूज करेंगे, मोटर को स्टार्ट करने के लिए, और एनसी को स्टॉप बटन के लिए यूज करेंगे। तो इसको भी मैं मार्क कर लेता हूँ, स्टार्ट और स्टॉप बटन। तो ये हमारा कंप्लीट आपका ये इक्विपमेंट का हो गया। अब इसको हम चलिए दिखाते हैं कि कैसे इसकी वायरिंग करेंगे। तो सबसे पहले जो हमारा एमसी एमसीबी था, single phase MCB plus indicator वाला बटन था, वहाँ से हम इसको एक वायर लाएंगे और इसको पुश करके कनेक्ट कर देंगे हम आपका एम्पियर मीटर से, क्योंकि एम्पियर मीटर हमेशा सीरीज में होता है, इसलिए आपका मोटर में कितना करंट लेता है इसको आप देना पड़ेगा। एम्पियर मीटर का जो आउटपुट होगा, आउटपुट को आप यहाँ से उठाए पुश करेंगे और पुश करने के बाद इसको मैं क्रॉस, इसमें क्रॉस दिखेगा, लेकिन आप इसको देखना नहीं है, contactor के इनपुट में आपको जोड़ना है यहाँ से उठा के। ये तार आपको वायरिंग में सिंपल हो जाएगा। यहाँ पे मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ऐसे वायरिंग होती है। तो यहाँ पे आपको यहाँ से एक इनपुट में देना है। इनपुट में देने के वोल्ट मीटर को आप जानते हैं कि हमेशा पैरेलल में होगा, तो यहाँ से एक आपका ये न्यूट्रल है, इसको यहाँ से उठाकर आपको यहाँ लाना पड़ेगा, कहाँ पे, वोल्ट मीटर पे एक पॉइंट पे। और दूसरी जो आपकी पॉइंट होगी ये एम्पियर मीटर का जो फेज है यहाँ से आप उठा के सीधा इसकी लूपिंग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये वोल्ट मीटर भी पैरेलल में हो गया आपका, दोनों फेज न्यूट्रल के पैरेलल में हो गए। अब इसमें रहता है एक कैपेसिटर का, कैपेसिटर का कनेक्शन आपको एक देना है कॉमन में। देखिए मैं इसको थोड़ा ब्रेक करके दिखा रहा हूँ। एक आपको इस पे कॉमन पे देना है और दूसरे पॉइंट को ये जो फेज है फेज से कैपेसिटर को कनेक्ट कर देना है। इसको थोड़ा ब्रेक कर लीजिए यहाँ से, और यहाँ से इसको फिर से कनेक्ट कर लेते हैं हम इससे। तो ये आपका कैपेसिटर का कनेक्शन हो गया। उसके बाद आप पड़ता है कि इसको स्टार्ट करने के लिए क्या करें, तो आपका आउटपुट contactor में कितने बटन बने हुए हैं, दो बटन बने हुए हैं। दोनों को आपको एक किस पे लाना है, एक यहाँ पे आपका न्यूट्रल जो जुड़ा हुआ था वो न्यूट्रल बटन को सीधा न्यूट्रल से कनेक्ट कर देना है। जो आपका ये फेज बटन बना हुआ था इसको डायरेक्ट लाके आपको इसके फेज बटन पे कनेक्ट कर देना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि एक न्यूट्रल जो यहाँ से उठ रही थी, ये न्यूट्रल यहाँ आने के लिए न्यूट्रल की इनपुट यहाँ भी हमें चाहिए एक। तो न्यूट्रल इनपुट हम कहाँ से लाएंगे, यहाँ से एक लाके contactor की इनपुट में एक हम न्यूट्रल यहाँ डाल देंगे, जिससे हमारा ये contactor का काम आसान हो जाता है। तो contactor के बाद आपको पता होगा कि contactor में हमें एक एनओ इसकी एक्सिलरी कॉन्टेक्ट होती है जो इसके अंदर में कॉइल बनी होती है, उस कॉइल की सप्लाई को हम ऑन ऑफ के लिए यूज करते हैं। तो ऑन ऑफ के यूज करने के लिए हम क्या करेंगे, मान लीजिए कि contactor का एक पॉइंट यहाँ बन रहा है और दूसरा पॉइंट यहाँ है एक्सिलरी का, तो इस पॉइंट को हम उठाएंगे जैसे ऑन वाले को और इसको हम ऑन पर ला देंगे। और जो ये हमारा नॉर्मल सप्लाई था इसको आपका ये फेज जो हमारे कहीं कहीं से या तो फेज यहाँ से उठा सकते हैं या, या आप यहाँ से फेज उठा सकते हैं, इसको यहाँ कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए स्टार्ट बटन का फंक्शन आपका कंप्लीट हो गया। कैसे मैं बता रहा हूँ कि जैसे ही आप स्टार्ट बटन को पुश करेंगे तो ये एक्सिलरी कॉन्टेक्ट को contactor को ऑन करने के लिए सप्लाई देगा। पुश करने के बाद नॉर्मली ये ओपन होता है, जैसे ही पुश करते हैं ये एनसी में कन्वर्ट हो जाएगा और ये सप्लाई आपका यहाँ तक एक्सटेंड हो जाएगा मोटर के लिए। दूसरा एनसी का जो हमारा प्रॉब्लम था, एनसी में क्या करेंगे, एक तो सप्लाई हमने जो इनपुट का हमारा था यहीं से कहीं से उठा के जो फेज वाली सप्लाई थी उसको दे देंगे, और दूसरे पॉइंट जो हमारा एनसी का था एक्सिलरी कॉन्टेक्ट के दूसरे पॉइंट पे हम दे देंगे। जहां से क्या करेंगे, जैसे ही हम इसको एनसी को पुश बटन करेंगे तो ये एनओ हो जाएगा और ये contactor को ऑफ कर देगा। उस कंडीशन में यहाँ की सप्लाई जो आ रही थी वो आपका बंद हो जाएगा। तो ये कंप्लीट आपका कनेक्शन है जिसको हमने मैंने आपको ग्राफिकल दिखाया है। चलिए आपको प्रैक्टिकल दिखाते हैं।
आप देख सकते हैं हमारा स्टार्टर और प्लस में submersible pump यहाँ रखा हुआ है। इसको स्टार्टर की बात करते हैं तो ऊपर से आप देखेंगे ये हमारा करंट मीटर है, ये वोल्ट मीटर है, ये स्टार्ट बटन है, ये स्टॉप बटन है और ये इंडिकेशन लैंप है और ये एमसीबी है। इसको अगर इंटरनली आप उसी डायग्राम को देखना चाहेंगे तो देखिए सबसे पहले हमने पांच पिन के इनपुट कनेक्शन बनाया था, ये पांचों पिन है, ये आपका इनपुट का फेज है, ये न्यूट्रल है, ये आउटपुट के लिए थ्री फेज देखिए कनेक्ट किया हुआ है, इसमें थ्री फेज हमने कनेक्ट कर रखा है आउटपुट का। जो इनपुट हमने फेज उठाया था वहाँ से उसकी सप्लाई हमने इनपुट पे यहाँ पे एमसीबी पे जोड़ रखा है। एमसीबी से जो कनेक्ट उठाया इसको हमको एम्पियर मीटर में लाए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं एम्पियर मीटर के ये टर्मिनल पे लाए हैं। उसके बाद एम्पियर मीटर से जो उठाए हैं उसको हमने यहाँ से लाके contactor के इनपुट में जोड़ दिया। contactor का दूसरा इनपुट हमारा जो न्यूट्रल आ रहा है, जो डायरेक्ट यहाँ से आ रहा है, देखिए इस पॉइंट से आ रहा है, ये आपका जो मेन सप्लाई था उससे आ रहा है और उससे लाके हमने फिर से इसके कंप्यूटर पे इनपुट डाल दिया। और एक फेज ये हमारा है, ये एक्सिलरी कॉन्ट्रैक्ट, ये ऑफ बटन वाले हैं और ये ऑन वाला। तो ऑफ बटन और एक्सिलरी की मैं बात कर रहा हूँ। देखिए एन ओ एन सी कैसे होता है मैं आपको दिखाना चाहूँगा थोड़ा। ये आपका नॉर्मली नॉर्मली एन ओ है, क्योंकि बिल्कुल ये इसकी सप्लाई से कोई कनेक्टिविटी नहीं है। और इसमें देखिए नॉर्मली एन सी है, सप्लाई यहाँ दिया हुआ है, ये प्लंजर हमेशा ये इसके साथ पुश किया हुआ है, तो ये हमेशा ये ऑफ होगा। जैसे इसको पुश करेंगे, देखिए मैं दिखा रहा हूँ, जैसे ही आप इसको जूम करता हूँ, इसको पुश करते ही ये बटन ऑफ ऑफ का कमांड देगा और ये जैसे ही पुश करेंगे ये ऑन का कमांड देगा। दोनों में ये डिफरेंस सिंपल सी एन एन सी में है। तो इस टाइप से एक कैपेसिटर आप देख सकते हैं, कैपेसिटर भी इसके टर्मिनल में जोड़ा हुआ है। जब इनपुट सप्लाई को आप पावर सप्लाई से जोड़ेंगे तो ये स्टार्टर आपके मोटर को इजीली स्टार्ट कर पाएगा। से ऑन कर रखा है, कनेक्ट कर रखा है। तो देखिए हम सप्लाई बटन ऑन करेंगे तो सबसे पहले इंडिकेशन लैंप हमारा जल गया। इंडिकेशन लैंप जलने के बाद हम इसको देखिए ये बटन ऑन हो चुका है। अब इसको मैं ये स्टार्ट का बटन है, ये स्टॉप का, तो मैं पहले सिंपल स्टार्ट का बटन पुश करता हूँ। आप साउंड देख सकते हैं, मोटर ये हम बमिंग आ गया, मोटर स्टार्ट करना शुरू हो गया और ये मोटर की करंट 10 एम्पियर शो कर रही है। जैसे इसको हम बंद करेंगे, देख सकते हैं आप ये करंट एम्पियर देखिए ऑफ बटन से पुश हो रहा है। फिर उसके साथ स्टार्ट दोबारा करेंगे तो ये स्टार्ट हो जाएगा। फिर अगर स्टॉप करना चाहेंगे तो इससे स्टॉप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं सिंपल सी एक घरेलू आपको काम लेना है तो ऐसे यूज कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।